एक अच्छा ओफिस चलाने के लिए ओफिस की अच्छी वर्किंग को कराने के लिए हम लोगों को क्या चाहिए होता है एक अच्छी ओफिस को की अच्छी वर्किंग के लिए हमें चाहिए वहाँ पर एक अच्छी मैनेजमेंट हो वहाँ पर अच्छी एड्मिनस्ट्रेटिव skills हो, जो इंसान वहाँ पर top level पर बैठा है। अगर जो इंसान वहाँ पर जो एक office संबाल रहा है उसे ये ही नहीं पता कि किस व्यक्ति को मुझे क्या काम देना है मुझे किन व्यक्तियों से अपना जुडाव करना है, किन व्यक्तियों से बनाने के लिए आपकी top lead की administrative skills बहुत ही अच्छी होनी चाहिए इसके लिए सबसे पहले आप ये कर सकते हैं कि जो आपकी top lead है जो administrative level पर इंसान है जिसको ये देखना है कि कौन सा व्यक्ति क्या काम करेगा जिसको अच्छे लोगों से जुडाब करना है जिसको बाहरी दुनिय से अच्छे सरकारी लोगों से जुडाब करना है उस व्यक्ति की seat आप अगर east में लगा देते हैं तो एक top lead बन जाता है उस top lead की सब लोग सुनते हैं और अच्छी management वो इंसान कर पाता है इसके इलावा अगर आप अपने office में east में जिस व्यक्ति को आपने east में बिठाया है या उसी के cabin में आप एक brass के इंदर देव को place कर देते हैं ब्रास के इंदर देव का sometime की अपने office में यारि की पूर्व की दिशा में अगर आप अपने office में प्लेस कर देते हैं तो आपमे office में drastic change देखते हो और यह देखते हो कि आपके office की management दीरेऄ दीरे सुधरनी शुरू ह हो गई है अच्छी होनी शुरू हो गई है वहाँ पर लोग अच्छी koordination से काम कर रहे हैं अच्छे manager तरीके से सब कार्या चल रहे हैं सब लोग अपनी कारे कुशल्ता की अनुसार अच्छे से वर्ब करना शुरू कर रहे हैं ब्रास की इंद्रदेव को जब हम प्लेस करते हैं इस्ट की दिशा में तो आपके office की management बहुत जादा सशक्त हो जाती है वहां की administrative skills बहुत सदा अच्छी हो जाती है और आपके office की कारेकुशलता अधिक बढ़ जाती है जिससे आपका office आपका काम आपका व्यपार एक सफलता की रहा पर चल पड़ता है किसी भी काम में सफलता लाने के लिए लोगों में coordination और एक अच्छी management का होना बहुत ही ज़रूरी है इसके लिए आप अपने East की दिशा को चेक कर सकते हैं जो top lead है उसे आप East की दिशा में बिठा सकते हैं या आप अपने office के East जोन में एक brass की इंद्रदेव का statue को place कर सकते हैं ताकि आपके office की management और ज्यादा सशक्त हो जाए और आपका office अच्छे से काम करें अच्छी कारेकुशुता से काम करें और उचाईयों को छुए